हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम सूर्या है और आप देख रहे हैं Bollywood Crazies. आज मैं बात करने वाला हूं Golmaal Again के बारे में। जी हाँ, Golmaal Again ने प्रॉपर तौर पे 200 करोड़ कमा लिए है इंडिया में और इंडिया के बाहर इस फिल्म ने 300 करोड़ का भी बिजनेस कर लिया है। जी हाँ, आपको ज़रूर यकीन नहीं हो रहा होगा इस बात पर क्योंकि ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आई है, वो कल ही आएगी, लेकिन इतना कंफर्म हो चुका है कि इस फिल्म ने 200 करोड़ और 300 करोड़ कमा लिया। आप सोचोगे मैं हवा में बोल रहा हूँ तो मैं आपको सीधा ले चलता हूँ ट्विटर पर। तो ये ट्विटर है, ट्विटर पे अगर आप देखोगे गोलमाल स्कोर 200 दिखाया, राइट, पांचवें नंबर पर, चौथे नंबर पर सॉरी, और ये दूसरे नंबर पर था थोड़ी देर पहले। और अगर हम बात करें तो मैं एक फिगर्स बता देता हूँ जिस तरह से अपडेटेड एस्टिमेटेड फिगर्स आ चुके हैं, जिससे आपको यकीन हो जाए कि इस फिल्म ने धमाका कर दिया है। जी हाँ, फर्स्ट वीक की बात करें इतना था, सबको याद है, दूसरे वीक कितना था, तीसरे वीक ये रहा, और चौथे वीक का जो वीकेंड आ रहा है वो कुछ इस तरह का आ रहा है। यानी कि आपको पता है पहले दिन लगभग लगभग कुछ 62 लाख के कमाई की थी, दूसरे दिन लगभग लगभग कुछ 1.12 करोड़ के आसपास की कमाई की है, यानी कि बाकी 1.5 करोड़ के आसपास की कमाई हुई है इस फिल्म की संडे को, यानी कि फोर्थ वीक के संडे को, यानी कि 24वें दिन। और डोमेस्टिक की अगर बात करें तो कुछ 201 करोड़ तक का कलेक्शन जा रहा है। ये ऑफिशियल कंफर्मेशन कलेक्शंस मैं इसे नहीं कह सकता हूँ, बट ये ऐसी खबरें आ रही कि 201 करोड़ इस फिल्म ने कमा लिए हैं। और ओवरसीज़ मार्केट में तो सभी को पता है, बताया था 46 करोड़ तक कलेक्शंस पहुँच गया है और वर्ल्ड वाइड इस फिल्म ने 300 करोड़ क्रॉस कर लिए, तो ये फिल्म ब्लॉकबस्टर हो गई है। ये फिर भी एस्टिमेटेड है, इसमें जो एकदम डिटेल्ड में आप जाके ये मत सोचिएगा कल की यार कलेक्शंस यही सही थे, सूर्या भाई ने बताया थे, तो ये कलेक्शंस प्रॉपर जो आएंगे कल आएंगे, लेकिन फिलहाल जिस तरह से अपडेट आ रहा है उस हिसाब से इस फिल्म ने इतना कमा लिया है, ठीक है। तो इसमें कोई दो राय नहीं है, इतना आप मान के एश्योर हो जाए कि 200 करोड़ इसने इंडिया में और वर्ल्ड वाइड 300 करोड़ कमा लिए हैं। ये 24 दिन के कलेक्शंस का आंकड़ा है, वो भी एस्टिमेट्स, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिए। और फिलहाल इतना ही आपको कहना चाहता हूँ, आज का दिन जो ट्रेंड हो रहा है और कल का पूरा दिन Golmaal Again को ही डेडिकेटेड रहेगा, क्योंकि अजय देवगन की पहली फिल्म है जो 200 करोड़ क्लब में और 300 करोड़ के वर्ल्ड वाइड क्लब में पहुंच चुकी है। चलिए, वीडियो अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिए। चलिए फिलहाल इतना ही, बाय बाय।